आदर निये में त्रों जिस बात का डर था वही हुआ है विदानता में विदानता के प्रमोटर्स विदानता के प्रवक्ता लगातार कहते रहे कि हमें नहीं बेचना है नहीं बेचना है नहीं बेचना है लेकिन उन्होंने आज जमीनी सचाई है माल पठक दिया दही परसेंट की हिस्सेजारी विज़ानता की सफ़िदर जी नहीं बेची है और दूपरसेंट की विगवाली आई है पुल मिलाके साडे 45% का माल पड़क दिया है आज की जेत्म सबसे ज्यादा जी हाँ सबसे ज्यादा वुल्यूम रिकॉर्ट की गई है विज़ानता में आना किसी भी शेयर के लिए वैसे अच्छा नहीं होता लेकिन दोस्तों हम इस समय आधा खाली नहीं आधा भरा गिलास देखने पर फोकस करेंगे दरसल अगर विदानता ये पैसा होगा कर अपना करजा कम करता है प्लेजिंग कम करता है इस्ट्रेटिजिक बिजनेस हिस्सेदारी घटाएंगे अब चार-पाच परसेंट और कम कर देंगे तो फिर जो है मालकाना हक भी निकल जाएगा हाथ से तो जो ओ-एफ-एस की टेंशन थी वो अब खतम होते होते अपने आखरी चरण में आ गई है इसलिए विदानता को लेकर हम मद्यम से लंबी अब् जाहिर है वह खरीदारी के अफजर होंगे उपर के लेवल पर यदि हमारे क्लाइट्स में से किसी का शॉट टर्म का नजरी आए तो वह प्रॉफिट बुक कर सकते हैं ताकि वह नीचे और अधिक सस्ते धाम में खरीद सके हैं कारण दोस्तों यह है कि अल्यूमिनियम जिंक और लेड सिल्वर सब की सब मेटल्स जो हैं ग्रीन मेटल्स हैं उनकी डिमांट रहेगी ही रहेगी जिसके चलते इस धंदे का फवेश है औजवल आप शेर मार्केट है उठा पड़ चलती रहती है लोग कहते कुछ हैं करते कुछ और हैं तो यह समश्या है यह रिस्क तो श कि जादा मिलता है तो आपका कहना होगा कि देवेश यार्थ विदानता गिर रहा है यह तो बड़ा अच्छा मुका है हमें विदानता खरिदना है तो दोस्तों आपकी सिवा में मैं हमेशां विदानता इबं हिंदुस्तान जिंक को अपने रेडार पर लगता हूं समयांग पर recommendation भी देने का प्रयास करता हूं तो आपने mutual funds को टीवी YouTube करीगा Instagram Facebook को बहुत मौकर दिये हैं एक मौका मुझे इंदास को जरूर दीजिए इसी वीडियो की description box में लिंक दी गईए उस पर click करके अभी कभी मेरा client वन जाने की कृपा कीजिएगा आपने वर